Hello everyone, welcome to the Pahari Taleem Foundation, a dedicated YouTube channel for civil service aspirant. So जो आज का हमारा टॉपिक ऑफ कंसर्न है वो रहने वाला है the digestive system and absorption, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है हमारे नीट्स एग्जामिनेशन में। ठीक है, नीट्स एग्जामिनेशन में ये टॉपिक ऑफ कंसर्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है और मोस्ट प्रोबेबली चांसेस रहते हैं कि इस टॉपिक में से जो है नीट्स एग्जामिनेशन जो हमारा 2024 को होने वाला है उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि ये टॉपिक वहां पे मेंशन किया रहता है the digestive system and absorption. और इस टॉपिक को हम एडवांस लेवल से पढ़ेंगे ताकि जो क्वेश्चन भी हो, कोई सा भी क्वेश्चन हो, वो आपका इस लेक्चर में कंप्लीट हो जाए, कवर हो जाए। मतलब इस पूरे टॉपिक का हम एक तरफ से देखें तो पोस्टमार्टम कर देंगे। ठीक है, सो, जैसा कि आप सब जानते हैं मेरा नाम AMIR AFTAB FEEROZAL है। So without wasting time let's start the video. तो जैसा कि बता चुका हूं बायोलॉजी पे ये टॉपिक ऑफ कंसर्न रहेगा the digestive system. So start करते हैं। सबसे पहले हमारे पास होता है what is this digestive system. Digestive system होता क्या है? सो DIGESTIVE SYSTEM अगर देखा जाए ये वो वाला एक प्रोसेस है जहां पे फूड को हम energy में कन्वर्ट करते हैं और ये सारा प्रोसेस DIGESTIVE SYSTEM के अंदर कैरीड आउट होता है। ठीक है जी, सारा प्रोसेस DIGESTIVE SYSTEM के अंदर कैरीड आउट होता है। ठीक है, सबसे पहले अगर हम देखें हमारे पास एक प्रो, एक वर्ड रहता है डाइजेशन। सो अगर डाइजेशन को हम देखें, अगर हम वर्ड डाइजेशन के ऊपर कंसंट्रेट करें, सो डाइजेशन क्या होता है? It is actually the breakdown of indigested food. क्या होता है? ब्रेकडाउन होता है फूड का। कौन सा फूड? जो हमारे अंदर इनडाइजेस्टेड फूड होता है उसकी ब्रेकडाउन को कहते हैं। ठीक है, और अगर हम ABSORPTION की बात करें तो वो वाला पैसेज होता है, passage of the nutrient into the blood. ठीक है, वो एक पैसेज प्रोवाइड करता है ABSORPTION, जो हमारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं हमारे ब्लड में। सबसे पहले इसका हम ओवरव्यू देखेंगे क्योंकि ये टॉपिक बड़ा लंबा रहने वाला है, उसमें डिटेल में सारी चीजें हम आपको बताएंगे। ठीक है, सबसे पहले अगर देखें हमारे पास जो DIGESTIVE SYSTEM होता है वो दो चीजों से बना होता है, that comprises of two thing. First is your alimentary canal, एक हमारी होती है एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, और दूसरा हमारा जो होता है वो क्या होता है? डाइजेस्टिव ग्लैंड। क्या होते हैं? डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। ये दो चीजें होती हैं। सबसे पहले अगर हम ये जो डायग्राम है इसमें दे देखें, सबसे पहले हमारे पास माउथ या ओरल कैविटी जिसको हम कहते हैं या जिसको हम बक्कल कैविटी कहते हैं, ये पोर्शन यहां से स्टार्ट होता है। फिर हमारे पास टंग है, फिर हमारे पास अगर देखा जाए हमारे पास पैराथायराइड, इसको हम सलाइवरी ग्लैंड्स भी कहते हैं, ये हमारे पैराथायराइड ग्लैंड है, सबलिंगुअल ग्लैंड, सब मैंडिबुलर ग्लैंड्स, ये सारे जो हैं वो किस में आते हैं, हमारे सलेवरी ग्लैंड्स में आते हैं, ठीक है। और इनके ऊपर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है कि इनके क्या फंक्शन है, ठीक है ना, इसके ऊपर हम डिटेल करें, डिटेल में बात करेंगे। फिर हमारे पास ये food पाप, food पाइप आ जाती है जिसको हम oesophagus कहते हैं। फिर हमारे पास, सॉरी ये फेरिंग्स रह गया। फिर हमारे पास stomach आता है, इसको डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। पेंक्रियाज, स्प्लीन, उसके बाद गॉल ब्लैडर, लीवर, उसके बाद हमारे पास आ जाता है large intestine, फिर हमारे पास small intestine, फिर यहाँ पे हमारे पास आ जाता है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है। फिर हमारे पास रेक्टम और एनल आ जाता है। फिर अगर पार्ट्स की बात करें, क्योंकि ये चीज़ हम डिटेल में आपके सामने जो है वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर सबसे पहले हम आगे भी काफ़ी सारी स्लाइड्स हैं, हम उसमें डिस्कस करेंगे। ये एक ओवरव्यू था कि DIGESTIVE SYSTEM में कौन-कौन से आर्गन हैं और कौन-कौन सी चीज़ें हैं, ठीक है, ठीक है। हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, उस पर थोड़ी सी डिटेल करते हैं कि जो प्रोसेस ऑफ डाइजेशन है वो कैसे होता है, ठीक है। सबसे पहले अगर देखिए एक प्रोसेस होता है इन इंजेशन। इंजेशन का मतलब जो भी हम खाना लेते हैं उसको हम क्या कहते हैं, इंजेशन। कोई भी खाना लिया उसको हम बोलेंगे इंजेशन। यहां क्या होता है, मैकेनिकल डाइजेशन होती है, ठीक है। हमारा जितना भी माउथ पार्ट है, बकल कैविटी है, अगर देखा जाए हमारे जो माउथ पार्ट में क्या होती है, सलेवरी ग्लैंड्स होते हैं, जहां पे क्या होती है, जो सलेवरी ग्लैंड्स हैं वो क्या करती है, सलाइवा प्रोड्यूस करती है। क्या प्रोड्यूस करती है, सलाइवा प्रोड्यूस करती है। और उस सलाइवा में हमारे पास एक एंजाइम होता है जिसको हम कहते हैं टाइलिन। याद रखें ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सलाइवा में एक एंजाइम होता है जिसको हम कहते हैं टाइलिन, या इसका एक और नाम होता है जिसको हम कहते हैं सलेवरी एमाइलेज कहते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सबसे पहले हम यहां क्या करते हैं, हम एक कोई भी सपोज हम निवाला खाते हैं, that we called is it as a bolus, ठीक है। कोई भी हमने food लिया तो वो क्या करता है, हमारी टंग जो होती है वो क्या होती है, एक फ्लैशी जो है टंग जो हमारी होती है, एक फ्लैशी मस्कुलर, एक फ्लैशी मस्कुलर, फ्लैशी मस्कुलर ऑर्गन होता है। और वो किसके लिए यूज होता है, या तो हम टेस्टिंग के लिए यूज करते हैं, किसी चीज का स्वाद चखने के लिए, टेस्ट करने के लिए, या हम उसको लिकिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है, या उसको हम क्या करते हैं, स्वेलिंग के लिए यूज करते हैं, और या आर्टिकुलेटिंग स्पीच के लिए हम इस चीज को यूज करते हैं। और हमारी जो टंग होती है उसके अंदर काफी सारे जो हैं वो क्या होते हैं, टेस्ट बड्स होते हैं। याद रखें टेस्ट बड्स होते हैं। इसके ऊपर भी काफी सारे क्वेश्चन पूछते हैं। ऐसा क्वेश्चन पूछेंगे कि टेस्ट बड क्या होते हैं। सो टेस्ट बड वहां पे हमारा, हमको टिक करना पड़ेगा वहां पे जितने भी नीट्स एस्पायरेंट है, जो हमारे टेस्ट बड है that is a sensory organ. Taste bud हमारे जो वो क्या है, सेंसरी ऑर्गन्स में आते हैं। एक पॉइंट तो आपने ये याद रखना है। और अगर ह्यूमन की बात करें तो वो पांच किस्म के एलिमेंट्स होते हैं जो वहां से अकॉर्डिंग टू टेस्ट परसेप्शन, अगर टेस्ट परसेप्शन की बात करी जाए, टेस्ट परसेप्शन, अगर टेस्ट परसेप्शन की बात करी जाए तो पांच किस्म के हमारे टेस्ट परसेप्शन है। हम साल्टी टेस्ट परसेप्शन है हमारे पास, सोर है, <coughs> सॉरी, उसके बाद वी कैन टेस्ट बिटर, उसके बाद हम स्वीट जो टेस्ट है उसको, अ, क्या कर सकते हैं, परसीव कर सकते हैं, और हमारे पास, अ, एक होता है यूमामी, ठीक है, इसको हम टेस्ट जो है वो कर सकते हैं, यू एम ए एम आई, इसको भी आप याद रखेंगे, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट रहता है। फिर जैसे ही खाना आया, यहां से सपोज यहां से स्वेलन हुआ, दिस इज योर, uh, फेरिंग्स, ये फेरिंग्स है, यहाँ पे मैकेनिकल डाइजेशन हुई, हमने खाना च्यू किया, च्यू अप करके फिर हमने चर्निंग की, ये मतलब जब स्टोमिक में जाएगा तब, ठीक है, यहाँ पे इसको बोलेंगे प्रोपेल्शन, याद रखें। और जो हमारा oesophagus होगा वो क्या करेगा, स्वेलिंग करेगा, पेरिस्टालिसिस करेगा, food करेगा। फिर उसके बाद जैसे ही खाना इसके अंदर जाएगा, क्योंकि ये हमने आगे पूरा डिस्कस करना वन बाय वन पार्ट, यहां पे जो होगा स्टोमिक, तो स्टोमिक में क्या होगा, स्टोमिक में सारा जो है वो फू-, food जो भी इनडाइजेस्ट, अ, अ, इनडाइजेस्टेड food होगा वो डाइजेस्ट होगा। फिर यहाँ से और भी काफ़ी सारे पार्ट्स हैं, लाइक यहाँ पे केमिकल डाइजेशन स्टार्ट होगी, फिर यहाँ से जो केमिकल डाइजेशन होके फिर खाना आगे small intestine की तरफ जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगी, अब्जॉर्प्शन प्रोसेस होगा। फिर ये large intestine से होता हुआ हमारी, अ, फीकल मटेरियल जितना भी है वो anus से बाहर चला जाएगा। तो प्रोसेस वन बाय वन हम आगे डायग्रामेटिकली देखेंगे, लेकिन सबसे पहले अगर हम देखें हमारे पास इनडाइजेशन होगी, इंजेशन होगी, खाना हमने लिया, फिर उस खाने का हमारा क्या होगा, डाइजेशन होगा, ठीक है, केमिकल डाइजेशन ऑफ food होगी। कैसे होगी ये डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि वहां पे एंजाइमेटिक रिएक्शंस होते हैं, एग्जामिनर उन चीजों पे फोकस करता है। फिर जैसे ही केमिकल डाइजेशन हुई, उसके बाद खाना हमारा अब्जॉर्ब हुआ, अब्जॉर्प्शन हुई, और एब्जॉर्प्शन के बाद जब ये पूरा खाना फुल्ली अब्जॉर्ब होके जो वेस्ट मटेरियल होगा वो डिफेकेशन हो जाएगा, या जिसको हम इजेशन कहते हैं, ठीक है ना, वो प्रोसेस हमारा प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अब वन बाय वन हम क्या करते हैं, इस सारे प्रोसेस को देखते हैं। डायग्रामेटिकली आपने इसको देख लिया ये कैसी प्रोसेस है। अब इसको वन बाय वन हम एक ब्लैंक स्लाइड पे लेते हैं, ठीक है। अगर हम देखें हमारे पास जो digestive system है, सबसे पहले अगर हम देखें हमारे पास माउथ पार्ट जो हमारा मुंह है वहां पे buccal cavity, buccal, buccal cavity, ठीक है। अब हम अगर बक्कल कैविटी के ऊपर कुछ डिस्कस कर लें, आ, जैसे कि हमने डिस्कस किया, लाइक इसमें सलाइवा प्रोड्यूस होती है जिसके अंदर एक एंजाइम होता है टायलिन, ठीक है, P T Y L I N, ptyalin enzyme होता है, इसको आपने याद रखना है। स्लेवरी एमाइलेसिस होते हैं। फिर हमारे माउथ पार्ट के अंदर अगर आप हम आगे चल के देखें तो यहाँ पे टंग है हमारे पास, जो फ्लैशी मस्कुलर ऑर्गन है, हमारे पास टंग है, ठीक है जी, टंग है। उसके बाद उसके अंदर बाद हम देखें तो टेस्ट बड्स हैं, टेस्ट बड्स हैं हमारे पास। आगे जो प्रोसेस है, जो स्लाइड्स है, वहां पे आ, आ, जो इमेज से वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे, लेकिन ये चीज एक बार एक ओवरव्यू में देख लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे जो ये टंग होता है, एक और एंजाइम होता है, मुझे याद आ गया, इसको बोलते हैं हम लाइजो लाइसो लाइजोसोम। तो लाइजोसोम क्या का लाइजोसोम का क्या फंक्शन होता है? ये जो जितने भी बैक्टीरिया उनको सीज करता है या उनको किल करता है, जितने भी बैक्टीरियाज होते हैं। उसके बाद अगर हम टीथ्स देखें, हमारे अंदर मुंह के अंदर जितने भी टीथ्स हैं तो they are produce in a two set, दो सेट्स में होते हैं। एक होते हैं, एक हमारे पास अगर देखें, हमारे पास इन, इनको हम टीथ जो होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, डाईफोडोंट्स कहते हैं, डाइफोडोंट्स कहते हैं। और दो किस्म के हमारे अंदर टीथ्स होते हैं, ठीक है जी, दो टाइप के या दो सेट्स में होते हैं, ठीक है जी। एक हमारे पास होते हैं टेम्परेरी टीथ्स, एक हमारे पास होते हैं टेम्परेरी, और एक हमारे पास होते हैं परमानेंट टीथ्स होते हैं। ये चीजें याद रखनी है। फिर उसके बाद अगर देखें जो वो चार किस्म के टीथ होते हैं, there are also a four type of of these teeths are a four type, like हमारे पास इंसीजर्स होते हैं, ठीक है, याद रखें इंसीजर्स, हमारे पास इंसीजर्स होते हैं। उसके बाद हमारे पास कैनाइंस होते हैं टीथ, याद रखें ये क्वेश्चन, ठीक है, थोड़ा बेसिक से एडवांस की तरफ जाएंगे। कैनाइंस होते हैं। उसके बाद हमारे पास प्री मोलर्स होते हैं, याद रखें प्री प्री मोलर्स होते हैं। और उसके बाद हमारे पास मोलर टीथ्स होते हैं, याद रखेंगे आप। और अगर हम टीथ के स्ट्रक्चर की बात करें, अगर हम टीथ के स्ट्रक्चर की बात करें, कुछ ऐसा बना लेते हैं रफली सा, ठीक है। सबसे पहले अगर हम देखें हमारे पास जो टीथ की कवरिंग होती है उसको हम बोलते हैं इनेमल। इनेमल सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट ऑफ बॉडी होता है, ठीक है। और अगर टीथ की बात करें यहां से और यहां से दो पार्ट में डिवाइड कर लें, जो ऊपर बाहर वाली एक्सटेंशन होती है उसको हम कहते हैं क्रोन, और जो नीचे होती है उसको हम कहते हैं रूट्स। और जो हमारी फ्लैश का हिस्सा, जो मीट का हिस्सा या होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं गम्स, ठीक है जी, गम्स कहते हैं। और अगर इंटरनली देखा जाए यहाँ पे एक स्ट्रक्चर होता है उसको हम कहते हैं डेंटाइंस, याद रखें उसको हम क्या कहते हैं, डेंटाइंस। ये चीज भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा है। अगर इसमें से देखें तो इनेमल का वो पूछ लेंगे, ठीक है ना।
सो इनेमल क्या होता है, is the hardest substance in the human body, ये होता है। और डेंटाइन जो होता है वो बोनी लाइक मटेरियल्स होते हैं। अगर डेंटल फार्मूला की बात करें तो that is two one two three upon two one two three. याद रखें ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है और एग्जामिनेशन में आने के चांसेस रहते हैं इन चीजों के, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास फेरिंग्स आ जाता है, ये आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, एक ओवरव्यू ले लेते हैं। फेरिंग्स, फेरिंग्स आ जाता है हमारे पास, sorry P H A R Y N X, pharynx आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास oesophagus आ जाएगा, ठीक। उसके बाद हमारे पास stomach आ जाएगा, ये भी डिटेल में पढ़ेंगे। small intestine हमारे पास आ जाएगी, इसको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। large intestine और डाइजेस्टिव ग्लैंड जितने भी हैं वो वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस करेंगे आपके साथ, ठीक है। सो चलते हैं हम अपनी अगली डायग्राम के ऊपर। तो सबसे पहले अगर हम देखें हमारे पास आ जाता है मोथ आरा बकल, मोथ आरा ओरल कैविटी। इसकी हम एनाटॉमी अगर देखें, ये वाला हिस्सा जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हार्ड पैलेट्स, जिसको हम तालुआ कहते हैं, वो होता है। सो हार्ड पैलेट। उसके बाद ये जो हार्ड पैलेट होता है ये क्या बनाता है, इंटीरियर रूफ बनाता है हमारे माउथ का, ठीक है ना, इंटीरियर रूफ बनाता है, ठीक। उसके बाद हमारे पास आ जाता है लेबिया, लेबिया जो हमारे लिप्स हैं, लेबिया ये आ जाते हैं। So they protect the interior opening, मतलब लिप्स बंद करेंगे तो इंटीरियर जो है होगा वो प्रोटेक्ट हो जाएगा। फिर हमारे पास आ जाता है सॉफ्ट पैलेट्स, ठीक है ना। सॉफ्ट पैलेट क्या करते हैं, ये पोस्टीरियर पार्ट, जितना भी ये माउथ का पोस्टीरियर पार्ट है इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। और उसके बाद आ जाता है वल्वा, ठीक है, ये वाला पोर्शन जो है वल्वा है। सो ये एक फ्लैशी प्रोजेक्शन होती है ऑफ this soft palate की, ये जो एक फ्लैशी uh, क्या कहते हैं, लाइक फ्लैशी प्रोजेक्शन एक निकली रहती है जो क्या करती है इसकी सॉफ्ट पैलेट्स की होती है। <coughs> सॉरी। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट डायग्राम, अगर नेक्स्ट डायग्राम या नेक्स्ट चीज डिस्कस करें, माउथ के अंदर अगर हम काफी सारी चीजें डिस्कस करें तो यहाँ पे एक चीज होती है, यहाँ पे एक चीज होती है उसको हम कहते हैं, यहाँ पे एक चीज होती है, ये पूरा, ये वाला पूरा हिस्सा जो हो गया, ये वाला जो खाली हिस्सा है, इसको हम कहते हैं ओरल, ओरल कैविटी कहते हैं। याद रखें इसको हम ओरल कैविटी कहते हैं। और जो ये नीचे वाला हिस्सा होता है इसको हम कहते हैं वेस्टिब्यूल्स, इसको हम कहते हैं वेस्टिब्यूल्स। याद रखें छोटी छोटी सी चीज है और ये एग्जामिनर किसी ना किसी चीज से करके। अब ये जो हमारे पास पोर्शन आ जाता है, ये वाला पोर्शन, ये वाला जो पूरा पोर्शन, इसका कलर चेंज कर लेता हूं मैं सो दैट इजिली आप अंडरस्टैंड कर पाए। ये जो पोर्शन है ये वाला, ये पूरा जो है ये हमारी टंग है, याद रखें ये हमारी टंग है। और यहाँ पे एक बोन है, इसको हम कहते हैं क्या, हायोइड बोन। याद रखें हायोइड, हायोइड बोन, याद रखें ये हमारी हायोइड बोन है। तो वेस्टिब्यूल्स हमारे क्या होंगे, जो हमारे वेस्टिब्यूल्स है ये वो वाला स्पेस होता है जो एक्सटर्नली टीथ और गम, एक्सटर्नली टीथ के साथ जुड़ा रहता है। It is a space between lip externally and the teeth and the gum internally, याद रखें ये वाला पोर्शन। उसके बाद ओरल कैविटी, वो वाला एरिया जो हमारे टीथ को कंटेन करता है, और टंग जैसा कि आप जानते हैं attach at the hyoid bone, यहाँ ये हायोइड बोन के साथ अटैच है। और एक, एक हायोइड बोन होती है और एक होती है स्टिलॉइड बोन, याद रखिए styloid bone, styloid processes of the skull and by the lingual frenulum, ये चीज आप याद रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद ये जो पिंकिश पोर्शन है, ये जो पिंकिश पोर्शन है इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं पैलाटाइन, पैला, पैलाटाइन टॉन्सिल्स, टॉन्सिल्स कहते हैं इसको। और ये जो नीचे वाला है, ये वाला यहाँ पे, उसको बोलते हैं पैलाटाइन, इसको बोलते हैं लिंगुअल, इसको बोलेंगे हम लिंगुअल टॉन्सिल्स, लिंगुअल टॉन्सिल्स हमको पता होना चाहिए ये सारी प्रोसेस। उसके बाद अगर हम देख लें प्रोसेस ऑफ दी, सबसे पहले सपोज खाना हमने लिया, हमने मैस्टिकेशन ऑफ food किया, ठीक है ना। सबसे पहले मैस्टी, मैस्टिकेशन ऑफ food मतलब जो हमने च्यूइंग प्रोसेस की, मैस्टिकेशन ऑफ food, हमने खाना चबाया। उसके बाद मैस्टिकेटेड food के साथ क्या होगी, सलाइवा जुड़ जाएगी। सलाइवा जुड़ने के साथ क्या होगा, इनिशिएशन हो जाएगी हमारी स्वेलिंग, हम खाना जो है वो यहां से अंदर लेना शुरू कर लेंगे, यहां से अंदर लेना शुरू कर देंगे। So the allowing for the sense of taste, यहां पे जो टेस्ट बड है वो हमें उसके टेस्ट की जो है वो सेंस लेना शुरू कर देगी, ठीक है। थोड़ा कलर चेंज करते हैं, फिर इसको फेरिंग्स की एनाटॉमी भी यहां इसके साथ डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है जी। अब सबसे पहले अगर देखें हमारे पास ये जो पोर्शन रहता है ये वाला, ये हमारा जो होता है इसको बोलते हैं हम नेजोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स याद रखें, नेजो, नेजोफेरिंग्स कहते हैं इसको। फिर उसके बाद ये वाला जो हिस्सा हो जाएगा इसको हम बोलेंगे ओरोफेरिंग्स, ठीक है जी, ओरो, ओरोफेरिंग्स बोलेंगे। और ये जो नीचे वाला पोर्शन हो जाएगा इसको हम बोलेंगे लैरिंगो, फेरिंग्स। याद रखें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये चीजें भी रहते हैं। अब फेरिंग्स का जो है इसका, अ, फंक्शन क्या रहता है, अगर एग्जामिनर पूछ लेगा इसका फंक्शन क्या है, सो फंक्शन अगर देखें, एक तो ये सर्व करता है पैसेज, एक तो ये सर्व करता है passage for air and food, हवा और पानी के लिए ये पैसेज करता है। और इसमें क्या होता है, the food is propelled to the oesophagus by two muscular layers. दो मस्कुलर लेयर होती है, एक होती है हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल और एक होती है हमारे पास सर्कुलेट, सर्कुलर आउटर लेयरिंग होती है जो, अ, अ, म-, फूड को प्रोपेल करती है अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलें तो हमारे पास आ जाता है लेयर्स ऑफ एलिमेंट्री कैनाल। हमारे पास जो लेयर है, अ, एलिमेंट्री कैनाल है, उसकी हमने लेयर्स बतानी है, ठीक है जी। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारे पास ये जो पूरी है ये एलिमेंट्री कैनाल है, ठीक है। उसमें ये आप पोर्शन देख लें क्योंकि विजुअल आप देखेंगे आपको याद रहेगा। विजरल पेरिटोनियम होता है, फिर उसके बाद ये वाला जो भी हिस्सा है हमारे पास इंट्रिंसिक नर्व प्लेक्सिस होता है, फिर माइटेनिरिक नर्व प्लेक्सिस होता है, सब म्यूकोसल नर्व सिस्टम होता है। और ये जो पोर्शन है, मतलब ये एलिमेंट्री कैनाल पूरी है, यहाँ से जो भी फूड अंदर हमारे आएगा, लेकिन ये इसके ऊपर जो इसकी पूरी बनावट है इसको हमने डिस्कस करना है। फिर हमारे पास सब म्यूकोसल ग्लैंड आ जाएंगे इसके अंदर, फिर उसके बाद म्यूकोसा आ जाएगा। म्यूकोसा के अंदर दो चीज़ें, मतलब कितनी सारी चीज़ें हैं। एक तो हमारे पास ये तो इनर मोस्ट लेयर हो जाएगी, उसके बाद ये मॉइस्ट मेम्ब्रेन्स है, ये याद रखना है। सरफेस एपिथेलियम होता है, स्मूथ मसल लेयर्स होता है, फिर सरफेस एपिथेलियम पढ़ लिया ये भी, फिर सब म्यूकोसल लेयर आ जाएगी, फिर muscular externa longitudinal muscle layers आ जाएगी, सर्व, अ, सरोसा आ जाएगा, विजरल पेरिटोनियम आ जाएगा। ये जो ल्यूमन है, ये ल्यूमन है, उसके बाद ग्लैंड इन म्यूकोसा, ये जो नर्व्स, आर्टरीज और वेन्स, ये मेसेंट्रिस इसके साथ ये सारी रहेंगी। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रहती हैं। अब अगर हम एलिमेंट्री कैनाल या oesophagus के बारे में डिस्कस करें तो अगर ओसोफे, एक तो प्रोसेस, हाँ एक चीज़ और मुझे याद आ गई ऊपर वाली स्लाइड में, जैसे ही food कैरिड होगा वो किस प्रोसेस से कैरिड होगा, that is carried by the peristalsis, peristaltic movement से जो ये खाना है वो, अ, अ, कैरिड आउट होगा, ठीक है। फिर अगर oesophagus की बात करें, अ, oesophagus या food पाइप की बात करें तो ये हमारे पास ट्वेंटी, अ, फाइव सेंटीमीटर लॉन्ग तक होती है। और अगर एक एवरेज लॉन्ग ट्यूब की बात करें, इसके अंदर लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड होते हैं। उसके बाद, अ, यही जो चीज़ है, ये पूरी जो, अ, अ, हमारी जो oesophagus है, यही सारा प्रोसेस जो है stomach तक लेके जाती है, ठीक है। इसमें ये सारी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आ जाएंगी। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलें तो हमारे पास आ जाता है Stomach max to max question यहां से पढ़ते हैं, यहां से मैक्स टू मैक्स क्वेश्चन यहीं से पढ़ते हैं, क्योंकि यहां पे वो इंपॉर्टेंट एंजाइम्स जितने होते हैं वो सारे यहीं पे हैं, तो एग्जामिनर का फोकस यही रहता है। तो सबसे पहले अगर हम देखें हमारे पास अगर stomach की एनाटॉमी देखें तो ये तो सबसे पहले it is located on the left side of the abdominal cavity, left side of the abdominal cavity के पास रहता है, एब्डोमिनल कैविटी के पास रहता है। फिर उसके बाद यहां पे food enter at the cardio oesophageal sphincters, ये जो, ये जो हमारे पास है कार्डियो ओसोफेजियल स्फिंक्टर, खाना यहां से इंटर अंदर होता है, ठीक, ये चीज याद रखनी है। उसके बाद अगर हम रीजन ऑफ, अ, देखें stomach में कौन कौन सी चीजें, एक तो हमारे पास सब, ये देखो ये तो oesophagus यहां से अटैच है, यहां से अंदर। इसके बाद अगर इसके पार्ट की बात करें, हमारे पास फंडस एक stomach का पार्ट रहेगा, उसके बाद ये पूरी बॉडी जो इसकी है ये वाली, ये इसका पार्ट रहेगा, रग्स ऑफ म्यूकोसा रहेगा, सर्वोसा रहेगा, उसके बाद मस्कुलर, मस्कुलरिस एक्सटर्निया रहेगा, फिर लॉन्गिट्यूडनल लेयर हैं, सर्कुलर लेयर्स हैं, ओब्लिक लेयर्स हैं, ठीक है। सारा जितना भी खाने का डाइजेशन प्रोसेस है सारा इसमें होता है, सारे का सारा प्रोसेस इसमें होता है। और यही इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमने क्या करनी है, वन बाय वन डिस्कस करनी है, ठीक है। अगर हम देखें stomach तो, अ, oesophagus open into the stomach, ये जो हमारा oesophagus है ये stomach में ओपन हो जाएगा। एक बात ये होगी, ओपनिंग जितनी भी होगी यहाँ पे वेल्व्स लगे होते हैं, हमारे पास वेल्व्स होते हैं जो ये इसको गार्ड करते हैं और चेक करते हैं रिगर्गिटेशन। एक कंसेप्ट आप याद रखेंगे, रिगर्गिटेशन। रिगर्गिटेशन मतलब जो खाना हम हमारे मुंह से बाहर दोबारा निकलता है, stomach से रिफ्लेक्स होके वापस जाता है, उसको चेकआउट करता है, ठीक है। उसके बाद यहां पे stomach में जो food आता है, यहां पे जब food पूरा स्टोर होके आ जाता है, तो इसमें जब पूरा स्टोर होके food आ जाएगा तो इस वक्त खाने को हम कहेंगे काइम। याद रखें ये एक क्वेश्चन बन सकता है कि जो स्टोर food खाना बन के रेडी हो जाता है तो वो उसको क्या कहेंगे, उसको हम काइम कहेंगे, ये इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद it has a three part, एक तो हमारे पास आ गया कार्डिक, एक आ गया फंडिस और एक आ गया पेलोरिक स्फिंक्टर वाला ये वाला हिस्सा, ठीक है। तीन पार्ट इसके आ जाएंगे और इसी को हम कहते हैं वेयर हाउस ऑफ food. याद रखें ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहां ही सारे जो हैं गैस्ट्रिक जूस, जितने भी गैस्ट्रिक जूस होते हैं सारे यहां प्रोड्यूस होते हैं, याद रखें। और ये ही क्वेश्चन एग्जामिनेशन में एग्जामिनर पूछ सकता है। फिर अगर हम नेक्स्ट, अ, स्लाइड पे चलें, एक ब्लैंक स्लाइड लेते हैं, उस पर कुछ चीजें डिस्कस करते हैं।
तो सबसे पहले अगर हम देखें, हमारे जितने भी गैस्ट्रिक जूस हैं, जितने भी गैस्ट्रिक जूसेस हैं, गैस्ट्रिक जूसेस हैं, that are produced in the stomach help in the digestion of food. ये डाइजेशन ऑफ food में जो है वो क्या करेंगे, मदद देंगे डाइजेशन ऑफ food. याद रखें ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अ, इनका काम। और यहां पे हमारे पास एच सी एल होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो क्या करता है, that kill bacteria, जो बैक्टीरियाज को किल करता है, जो बैक्टीरिया को किल करता है, और एसिडिक मीडियम, और एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है, एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है। याद रखें ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसी के साथ ये क्या करता है, एक्टिवेट करता है। क्या करता है, एक्टिवेट करता है। क्या एक्टिवेट करता है, हमारे एक होता है हमारे पास पेप्सिनोजिन। याद रखें ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं। पेप्सिनोजिन जितने भी होते हैं हमारे पेप्सिनो, पेप्सिनोजिन को ये किस में कन्वर्ट करता है, पेप्सिन में। याद रखें पेप्सिन में ये याद रखे करता है। उसके बाद प्रोरिनन को, प्रोरिनन जो हमारा होता है, प्रोरिनन को ये कन्वर्ट करता है रिनन में। आपने देखा होगा बचपन में छोटे बच्चे दूध पीते हैं, जब वो, अ, वही उसको वॉमिट आउट करते हैं तो वो दूध थोड़ा सा दही बन के फट के आ जाता है, तो वो इसी रेनिन की वजह से वो <clears throat> फट के बाहर आ जाता है, मतलब उसके जो है वो, अ, क्लम्स से बन जाते हैं। ठीक है, ये भी आप याद रखें क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहती है। उसके बाद अगर मेन फोकस रहता है एग्जामिनर का, वो इसमें रहता है टॉपिक कि जितने भी इंपॉर्टेंट, जितने भी इंपॉर्टेंट्स, अ, वन मिनट, जितने भी इंपॉर्टेंट्स एंजाइम्स रहते हैं, इंपॉर्टेंट डाइजेस्टिव एंजाइम, इस पे वो क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि एडवांस लेवल में वो क्वेश्चन पूछेगा। जितने भी, अ, इंपॉर्टेंट डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं उसके ऊपर ये क्वेश्चन पूछेगा और हमें पता होने चाहिए कौन कौन सा एंजाइम, डाइजेस्टिव एंजाइम कौन सा है। अगर सबसे पहले हम बात करें, हमारे पास आ जाता है स्लेवरी ग्लैंड। स्लेवरी ग्लैंड की अगर बात करें हम, तो स्लेवरी ग्लैंड में हमारे पास एक एंजाइम आता है जिसको हम बोलते हैं टाइलिन। याद रखें टाइलिन आता है, तो ये किसके ऊपर एक्ट करता है, टाइलिन जो है वो एक्ट करता है स्टार्च के ऊपर, ग्लाइकोजन के ऊपर, ग्लाइकोजन के ऊपर ये एक्ट करता है। ठीक है, याद रखें। और इसके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो कौन से होते हैं, एक तो होता है माल्टोस, माल्टोस होता है, फिर आइसो माल्टोस होता है, उसके बाद लिमिट डिस्ट्रीन होता है, लिमिट डेक्सट्रीन, क्योंकि ये एडवांस लेवल में है तो ये चीजें आपने दिमाग में फिट रखनी है। फिर उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड, हमारे पास आ जाते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड।
सो, अगर गैस्ट्रिक ग्लैंड की बात करें, हमारे पास एक एंजाइम होता है जिसको हम बोलते हैं पेप्सिन। कौन सा एंजाइम होता है? पेप्सिन। तो पेप्सिन क्या करता है? एक्टिवेट करता है पेप्सिनोजिन। ये पेप्सिनोजिन को एक्टिवेट करता है किसके साथ? By hydrochloric acid. ये भी आप याद रखेंगे, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर हमारे पास आ जाता है रिनिन, याद रखें रिनिन। तो rennin that is activated from prorenin, ये प्रोरिनन से आता है, पीछे मैं बता भी चुका हूं, प्रोरिनन से आता है किसकी मदद से? बाई एच सी एल, ये भी आप याद रखेंगे। और एक और एंजाइम होता है जिसको हम क्या कहते हैं? Gastric, gastric, lipase, gastric lipase कहते हैं। फिर उसके बाद अगर हम बात करें पेंक्रियाज की, अगर हम बात करें पेंक्रियाज की, तो पेंक्रियाज में कौन-कौन से एंजाइम जो हैं वो एक्टिवेट होते हैं? एक तो होता है हमारा ट्रिप्सिन, ये याद रखें क्योंकि कौन सा एंजाइम कौन सा, अ, ऑर्गन या ग्लैंड प्रोड्यूस करता है उस पर क्वेश्चन पूछेंगे, ट्रिप्सिन, ठीक है। उसके बाद, अ, यहां पे एक होता है काइमोट्रिप्सोजिन, ये चीजें याद रखनी है, काइमो, काइमो, अ, ट्रिप्सिन ये याद रखना है। और ये उसके बाद पेंक्रियाटिक एमालेस, एक होता है पेंक्रियाटिक एमालेस, याद रखें एमालेस, ये याद रखें, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद, अ, हमारे पास एक और होता है, इसको बोलते हैं कार्बो, कार्बो ऑक्सी पेप्टिडेस, पेप्टिडेस, ये भी बहुत ज्यादा important examination point of view से रहता है। ये हो गई किसमें? पेंक्रियाज में। उसके बाद अगर इंटेस्टाइनल की बात करें, हमारे जितने भी इंटेस्टाइनल ग्लैंड है, इंटेस्टाइनल ग्लैंड, उनमें कौन-कौन से जो है एंजाइम प्रोड्यूस होते हैं। एक तो हमारे पास आ जाएगा इंटेस्टाइनल एमालेस, उसके बाद हमारे पास माल्टेस आ जाता है, आइसोमाल्टेस आ जाता है, उसके बाद लिमक डिस्ट्रेंस, उसके बाद लैक्टेस, इंटेस्टाइनल लैक्टेस आ, इंटेस्टाइनल लाइपेस आ जाएगा, उसके बाद न्यूक्लियोटाइडेस आ जाएगा, न्यूक्लियोसिड्स आ जाएगा, और एंटीरियोकाइनेसिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इंटीरियो, इंटीरियोकाइनेसिस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जामिनर क्या करता है, क्वेश्चन कहीं ना कहीं से वो पूछ लेता है इसमें। फिर अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलें तो अ-, अगर हम देखें function of stomach like act as a storage tank for a food, उसके बाद break down of food material करता है, chemical break down of protein यहाँ पे होती है, deliver chyme process food to the small intestine के अंदर ये सारा खाना आगे प्रोसेस फर्दर होता है। ये चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती हैं।
फिर उसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलें तो हमारे पास ये सारा प्रोसेस है। सपोज ये लीवर पोर्शन है, ये हमारा stomach है, ये लीवर है, ये गॉल ब्लैडर, ये ड्यूडेनम इसका पार्ट, फिर ये गॉल ब्लैडर है, उसके बाद ये पेंक्रियाज है, और ये सारा प्रोसेस जो ड्यूडेनम से होके आगे जाता है। इस जिजुनियम हो गया, इसका पार्ट हो गया, मेजर ड्यूडेनल प्रोसेस हो गया, ये वाले प्रोसेस, क्योंकि डायग्रामेटिकली आप देखेंगे आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ इसकी इसी intestine, small intestine के अंदर ये छोटी छोटी सी होती हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, विलाइज जिसको हम कहते हैं, that is formed by mucosa होता है, which give small intestine more surface area, जिसकी वजह से इनका जो सरफेस एरिया है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है ना। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अगर हम small intestine की बात करें तो इसके तीन पार्ट होते हैं, एक हो जाता है ड्यूडेनम, एक हो जाता है जिजुनियम और एक हो जाता है इलियम। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। और ये क्या करता है, source of enzyme that are mix with chyme, intestinal cell, pancreas, bile enter from gall bladder, ये सारा प्रोसेस होके आगे चलता है, ठीक है ना। और ये इंपॉर्टेंट रहता है बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। फिर अगर हम नेक्स्ट पे चलें, ये क्या करता है, अगर स्ट्रक्चर देखें तो ये अब्जॉर्प्टिव सेल करता है, इसके अंदर ब्लड कैपिलरीज हैं, लैक्टियल स्पेशलाइज्ड लिम्फेटिक सर्कुलर हैं, ये पूरी डायग्राम है, इसको आप देख सकते हैं विलाइज की। फिर अगर हम देखें मेन प्रोसेस जो है वो large intestine पे आता है, ठीक है। large intestine जो हमारे अंदर है उसके अगर पार्ट की बात करें, हमारे पास एक आ जाता है सीकम, याद रखें एक पार्ट आ जाता है हमारे पास सीकम, उसके बाद कोलोन, मतलब ये वाला भी कोलोन है, transverse colon, ascending colon, transverse colon, descending colon, एक ये आ जाएगा। और उसके बाद हमारे पास इसी का पार्ट है एक रेक्टम, याद रखें, ठीक है ना। सीकम जो होता है वो क्या करता है, जितना भी डाइवर्टेड पार्ट ऑफ intestine होता है, जितना भी डाइवर्टेड पार्ट ऑफ intestine होता है ये होता है। और यहाँ क्या होता है, सेलुलोज डाइजेशन टेक प्लेस, जितनी भी सेलुलोज डाइजेशन है यहाँ पे टेक प्लेस करती है। उसके बाद यहाँ पे वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है हमारे पास, ये भी आप याद रखेंगे, जो कि वेस्टिजियल ऑर्गन है। उसके बाद आ, आ, जो रिमेनिंग वेस्ट मटेरियल है वो यहाँ पे आ जाता है। और ये जो पार्ट है इनको आपने याद रखना है। ये आगे ट्रांसवर्स कोलॉन, हेस्टोरिया, एसेंडिंग कोलॉन, ये पूरा हो गया। इलियम जिसको हम कट किया हुआ है, आइलोसियल वाल्स होते हैं, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, लेफ्ट कोलिकल, उसके बाद ट्रांसवर्स कोलोन, ये देख लें आप। उसके बाद डिसेंडिंग कोलोन, ये पूरा हो गया है। Edge of the mesenteries, टेनिशियल कॉइल होती है, फिर सिग्मॉइड कोलोन होता है, और फिर रेक्टम, और ये एनल पार्ट जहाँ से जितना भी हम खाना होता है अनडाइजेस्टेड food, वो क्या हो जाता है यहाँ से बाहर चला जाता है। ये चीज़ें हमको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंटली याद करनी पड़ेंगी, कोलोन क्या है। फिर उसके बाद अगर हम देखें हमारे पास आ जाता है Break down of food and absorption in intestine. अगर देखेंगे large intestine में नो डाइजेस्टिव एंजाइम प्रोड्यूस, यहाँ पे कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम प्रोड्यूस नहीं होता है, तो रेजिडेंट बैक्टीरियल डाइजेस्ट रिमेन हो जाता है। और यहाँ पे क्या होता है, some produce vitamin K and B, यहाँ पे विटामिन के और विटामिन बी भी प्रोड्यूस होता है। ये क्वेश्चन कभी कभी एग्जामिनर पूछ लेता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट चलें, हम हमारे पास नेक्स्ट डायग्राम में चलें तो हमारे पास आ जाती है प्रोसेस ऑफ digestive system. एक होता है हमारे पास पेरिस्टालिसिस, जिसको हम कहते हैं अल्टरनेटिव वेव्स ऑफ कंट्रैक्शन, मतलब ये खाना नीचे गया, यहाँ से हो गया। एक होती है segmentation, moving material back and forth to aid in mixing. ये यहाँ पे जो जितना भी खाना है ये क्या हो जाता है, मूव हो जाता है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये सारा प्रोसेस मूव आउट होके और यहाँ पे ये सेगमेंटेशन इसको हम कहते हैं, ठीक है। फिर अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलें तो प्रोसेस ऑफ digestive system कैसा था ये हमने सारा ऊपर पढ़ा है, लेकिन यहाँ पे कुछ एक चीज़ें हमारे पास मिस हो गई हैं जो हमारे पास डाइजेस्टिव ग्लैंड थे, लाइक हमारे पास सलेवरी ग्लैंड, सलेवरी ग्लैंड्स हमारे पास आ गए। उसके बाद पैराथायराइड ग्लैंड्स होते हैं, सब लिंगुअल होते हैं, सब मैक्सिलरी ग्लैंड होते हैं। फिर उसके बाद हमारे पास गैस्ट्रिक ग्लैंड है। फिर अगर हम लीवर की बात करें, यहाँ पे ये भी हमारा एक डाइजेस्टिव ग्लैंड है जो क्या करता है, there are innumerable and have a three type of gland. एक तो होता है पेप्टिक सेल उसमें होते हैं, सॉरी लीवर की बात नहीं, यहाँ पे गैस्ट्रिक ग्लैंड की बात कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे पेप्टिक सेल होते हैं, ऑक्सिटिक सेल होते हैं, और वो क्या करते हैं, सिक्रीट करते हैं एच सी एल जो कि प्रोड्यूस होता है in mucosa cell which add mucus. उसके बाद अगर हम लीवर की बात करें तो it is a bilobed. Liver हमारे अंदर क्या होता है, जो होता है वो बाइलोब्ड होता है, और एक राइट लोब बीइंग लार्जर, जो राइट लोब होती है वो थोड़ी सी बड़ी होती है और जो लेफ्ट लोब होती है वो थोड़ी सी स्मॉलर होती है। और यहाँ पे सिक्रीशन ऑफ बाइल होती है जो कि नेक्स्ट स्लाइड पे ले लेते हैं, जो कि येलोइश इन कलर होती है, ठीक है, येलोइश इन कलर होती है। और it is stored in a gall bladder for subsequent use, subsequent use के लिए होती है। बाइल क्या करता है, help in digestion of, help in digestion in three way. एक तो करता है इनगल, इमल्सीफाई करता है, क्या इमल्सीफाई करता है फैट को, sorry. It also prevent the decomposition of food by checking food bacterial growth, जितनी भी हमारी बैक्टीरियल ग्रोथ होती है उसको चेक करता है, और न्यूट्रलाइज करता है एसिड को, और एसिड को क्या करता है, न्यूट्रलाइज करता है, ताकि जितना भी वो एसिडिटी का प्रोसेस होता है वो इसके आगे ना चल पाए। ये भी इसके अंदर एक प्रोसेस रहता है, ठीक है जी।
उसके बाद अगर कुछ और पॉइंट हम डिस्कस कर लें लाइक पेंक्रियाज के बारे में, ये कभी कभी पूछते हैं जी पेंक्रियाज क्या है। एक तो ये एक्सोक्राइन इन नेचर है और इंडोक्राइन भी नेचर है, इंडोक्राइन नेचर भी है, एक्सोक्राइन भी है और इंडोक्राइन भी है। एंड द इंडोक्राइन पार्ट जिसको हम क्या कहते हैं, islet of Langerhans, islet islets of Langerhans बोलते हैं, ठीक है ना, दैट सिक्रीट हार्मोन करता है। उसके बाद और भी काफ़ी सारे प्रोसेसेस हैं जो चलते रहते हैं साइड बाय साइड। तो अगर हम इन नटशेल देखें, हमारे पास सबसे पहले बक्कल दो पार्ट हुए, एक एलिमेंट्री कैनाल और एक डाइजेस्टिव ग्लैंड। एलिमेंट्री कैनाल में बक्कल कैविटी, बक्कल कैविटी रहती है जिसमें सलेवरी, माउथ के अंदर जितने भी सलेवरी ग्लैंड्स हैं वो सलेवा सिक्रीट करते हैं। इसके अंदर टाइलिन है। हम अगर जो खाना खाएंगे उसको हम बोलिस बोलेंगे, उसको हम बोलिस बोलेंगे। टंग हमारे पास सेंसरी फ्लैशी ऑर्गन है। टेस्ट बड्स हैं हमारे अंदर, टीथ्स हैं हमारे अंदर। उसके बाद अगर देखें फेरिंग्स जो हमारे अंदर है, ठीक है, और जो trachea that open into the pharynx through an aperture जिसको हम ग्लॉटिस कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, ग्लॉटिस कहते हैं। उसके बाद गलट्स है, oesophagus हमारे अंदर है, oesophagus है यहाँ, <coughs> सॉरी, हमारे पास ये oesophagus है। उसके बाद stomach क्या है, stomach के अंदर जितने भी पार्ट हैं मैंने बताया, कार्डिक, फंडल, पाइलोरिक, उसके बाद एंजाइम। फिर small intestine की अगर बात करें, इसके भी पार्ट हैं लाइक डुओडेनम है, जेजुनियम है, इलियम है, ये सारे पार्ट हैं। फिर large intestine में सीकम है, कोलोन है, रेक्टम है, और जितना भी हमारा जो वेस्ट मटेरियल है वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है किससे, थ्रू द एनल पार्ट से हो जाता है, और इसको हम कहते हैं इजेशन। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और और भी बहुत इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें हैं जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं। इस चैप इस टॉपिक में I think इतना काफ़ी है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा, एक तो प्रोसेस पूछ लेगा उसके, या तो जितने भी इंपॉर्टेंट जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं जो उसके बारे में पूछ लेगा। मेरे ख्याल में डाइजेस्टिव एंजाइम से ज़्यादा वो कुछ नहीं पूछेगा एग्जामिनर, क्योंकि एडवांस लेवल में अगर वो बच्चे को उलझाएगा, इसी में उलझाएगा, तो बाकी डाइजेस्टिव की वो लेंथ कितनी है, ये वाली सारी चीज़ें थोड़ी सी आउटडेटेड हो गई हैं। ये वाली एग्जामिनर मेन फोकस रहेगा कि ये चीज़ें अवॉइड ही करता है, ठीक है। ये चीज़ें आपने याद रखनी है। और अगर आपको कोई भी चीज़ समझ ना आई हो, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि हम इस टॉपिक को थोड़ा सा और डिस्कस करें, ठीक है ना। इस टॉपिक को थोड़ा सा और डिस्कस करें, क्योंकि पिक्चर ज़्यादातर यहाँ हमने इमेज रखी है तो कि इमेज से समझना बड़ा इजी रहता है, ठीक। तो होप कि इस टॉपिक में से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो आपके एग्जामिनेशन में, आपको समझ आने में। अगर कोई भी आपकी क्यूरीज आप हमें कमेंट बॉक्स में लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारी यूट्यूब चैनल के साथ। That is your channel the Pahari Taleem Foundation. पढ़ना है बढ़ना है। With this thank you very much.